शान्ती, हर तरफ मनुश्यात्माई, प्रकृती असांत है, कष्ट में है, किसी को कोई सहारा नजर नहीं आ रहा है, चाहे कोई कितना भी संपन्न है, बड़ा है, लेकिन अंदर से सब खाली है, सब एक सेकेंड की सच्ची सांती के बिखारी है, जिस प्रकार बाबा ने हमारी आस पूरी की, हमें ग्यान, योग, गुणों और सक्तियों में काविल बनाया, अब समय है, हम बाबा के ये खजाने, हर आत्मा और प्रकृती की हर रचना को बांटे, उनकी सुक, सांती, पवित्तरता, पाने की आस को पूरा करे, इस सेवा में बाबा के साथ चले, पुन्य का खजाना जमा करे, तो कई जन्मों तक, जन्म जन्मांतर तक आपकी जोली भी इन सब से भरी रहेगी, आज हम एक अभ्यास करेंगे, जिससे आप जहां भी रहोगे, आस पास स्वता ही आप से चार ओर, पवित्रता, सुक, सांती और सक्तियों की किर्णे सब को मिलती रहेंगी, संकल्ब करें, मैं बिंदू स्वरूप आत्मा, परम पवित्र फरिष्टा स्वरूप की ड्रेस को धारन किये हुए हूँ, मुझ बिंदू स्वरूप आत्मा के, चारो ओर, दिब्य सुनहरा प्रकास है, मेरे पवित्रता के, फरिष्टा स्वरूप से, अंग अंग से, अलोकिक दिब्य प्रकास फैल रहा है, मेरा संपून शरीर लाइट का है, बहुत थलका है, मैं संपून अव्यक्त स्थिती में स्थित हूँ, मैं आत्मा बहुत महान हूँ, मुझे ये जनम परमात्मा पिता ने, विस्सो की सेवा अर्थ दिया है, मैं आत्मा फरिष्टा ड्रेस को धारन किये हुए, इस रंग मंच पर बाबा के साथ पाट बजा रही हूँ, मैं फरिष्टों के राजा, गुणों और सक्तियों के सागर, बाप दादा के साथ कमबाइंड हूँ, वो हर पल मेरे साथ हैं, मेरे पास हैं, और मेरे पूरे लाइट के सरीर से अती दिब्य, पवित्तरता, सुख, सांती का प्रकास, चार और फैल रहा है, चार और दूर दूर तक ये प्रकास मुझे से फैल रहा है, प्रकृती, सर्व आत्माएं, गहैन सांती, पवित्तरता और परम सुख की अनुभूती कर रही हैं, मैं जहां भी हूँ, वहां बाबा, मुझे फरिस्ता स्वरूप में, सबकी सेवा करा रहा है, बाबा, मुझे देखकर बहुत हर्शित हो रहे हैं, कह रहे हैं बच्चे, तुम बहुत महान हो, इस संसार की सर्व स्रेष्ट आत्मा हो, तुम्हारे जैसा महान और कोई नहीं हैं, आपके द्वारा, बाप दादा, सबके आगे प्रत्यक्स होंगे, आप बच्चे मुझे बहुत प्रिये हो, मेरे नैनों के नूर हो, पूरा दिन अव्यक्त स्थिती में स्थित होकर, स्वयम को बिंदू स्वरूप आत्मा समझ कर, फरिष्टा अड्रेस धारन करके, हर पल बाप दादा को अपने साथ महसूस करें, और स्रिष्टी रंग मंच पर अपना पार्ट बजाते रहें, इससे आपकी स्थिती बहुत हलकी, ब्यर्थ से मुक्त, और सक्तियों और गुणों से भरपूर हो जाएगी, पावरफुल बन जाएगी, और सबसे बड़ी बात, चार ओर आपसे सुख, सांती, पवित्तरता की लाइट फैलेगी, जहां भी आप जाओगे, चार ओर सब की सेवा आपपे ही होती रहेगी, सब को आपसे सुन्दर अनुभूती होगी, सब देखेंगे, ये कोई महान आत्मा है, जिसको देखते ही, जिसके संपर्क में आते ही, मन सांत हो जाता है, ओम शांती